ठीक, तो भाई आप सभी का स्वागत है एक बार फिर AJIS academy पर। ठीक है, प्रोटीन के बारे में दो तीन चीज़ें मैंने आपको बता दी थी। क्या क्या बता दिया था प्रोटीन के बारे में? सबसे पहला तो ये क्या है, मैक्रोमोलिक्यूल है। ठीक है, मैक्रोमोलिक्यूल है मतलब वृहद अणु है। हम्म, इसका मतलब क्या हुआ कि इसकी ज़्यादा मात्रा में हमको रिक्वायरमेंट होती है बॉडी के अंदर, हम लोग ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन का कंजप्शन करते हैं। ठीक, जितना हमारा वजन होता है उतना ही हमें प्रोटीन एक दिन में लेना होता है। फाइन, चलो दूसरी बात इसके बारे में बताई थी कि ये कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से मिलकर बना होता है। ठीक, ये भी बेसिक एलिमेंट्स है जो लगभग सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म में होते हैं। ठीक, तो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन। ठीक, तीसरा <clears throat> प्रोटीन जो होता है वो क्या होता है, polymer of, polymer of amino acid, amino acid है ना। अमीनो अम्ल का क्या होता है, बहुलक होता है, अमीनो अम्ल का बहुलक होता है। ठीक, अगली बात, <clears throat> अगर मैं इसके वर्ड की बात करूं तो प्रोटीन जो है ग्रीक वर्ड <clears throat> प्रोटियोसिस या प्रो, प्रोटेसिस या आप इसको जो भी पढ़ना चाहें, इससे मिलकर बना हुआ, और इसका मतलब होता है प्राइम इंपॉर्टेंट। ठीक है, मतलब कि जिसको हम कहते हैं ना कि अति महत्वपूर्ण या प्रथम महत्ता जिसकी होती है, है ना, अति महत्वपूर्ण या प्रथम महत्ता, इन दोनों का इसका मतलब होता है। ठीक, तो हम सबको पता है कि प्रोटीन जो है एक रिक्वायरमेंट एलिमेंट है हमारी बॉडी के अंदर, जिसकी इंपॉर्टेंस किसी भी दूसरी चीज़ से कम नहीं है, है ना। ग्रोथ ईयर्स में हमें प्रोटीन की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट हमेशा ही होती है। ठीक है, चलो तो ये बात हो गई। अब देखो हमने एक लाइन लिखी है यहाँ पर कि प्रोटीन किसका पॉलीमर है, अमीनो एसिड का। तो सबसे पहले हमको किसको पढ़ना पड़ेगा, अमीनो एसिड के, है ना। तो अमीनो अम्ल क्या होते हैं उस, उसको हम पहले डिस्कस करेंगे और उसके बाद फिर हम प्रोटीन के ऊपर आएंगे। ठीक है, तो जल्दी से ये नोट कर लीजिए। ये एक, एक दो चीज़ें ही होंगी, बाकी तो हमने सब नोट कर ही चुके हैं ऑलरेडी, है ना। तो प्रो, <clears throat> प्रोटीन जो होता है एक मैक्रो मॉलिक्यूल होता है। फाइन स्टूडेंट्स, अब हम बात करने वाले हैं कि प्रोटीन जिससे बना होता है वो होता है अमीनो अम्ल, और अमीनो अम्ल जो होता है वो क्या होता है उसके बारे में आपको मैं डिटेल में आज जानकारी दूंगा। ठीक है, चले भाई आगे। चलो तो देखो अमीनो एसिड, अमीनो एसिड में दो चीज़ें हैं। पहला तो है हमारा अमीनो और दूसरा क्या है, एसिड। ठीक है, अमीनो का मतलब है अमाइन ग्रुप, जिसको कि हम NH2 से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, अमीन का मतलब क्या है, अमाइन ग्रुप, जिससे हम NH2 से रिप्रेजेंट करते हैं। और एसिड का मतलब कौन सा ग्रुप है, COOH या COOH, है ना। इसको कहा जाता है कार्बोक्सिलिक ग्रुप, ठीक है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप, और ये है हमारा अमाइन ग्रुप या अमीन ग्रुप, है ना, जैसा भी आप बोलना चाहो बोल सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, पर फार्मूला हमको सही लिखना है, ठीक है। तो अमाइन ग्रुप और कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप। अब देखो भाई जरा कि इसमें इनको हम फंक्शनल ग्रुप भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Functional group. फंक्शनल ग्रुप मतलब क्रियात्मक समूह। किसी भी यौगिक का, किसी भी कंपाउंड का क्रियात्मक समूह क्या होता है? जैसे मैंने लिखा मान लो C two H five O H, है ना, ये लिखा मैंने एक कंपाउंड, एक लिखा मैंने सी एच थ्री, ये इस तरीके से लिख रहा हूँ मैं, ये हो गया मेरे पास एसीटोन, इसका क्या नाम है? एसीटोन। ये हो गया, इसका क्या नाम है बताओ, ये तो सिंपल है, इथेनॉल हो गया, है ना, इथेनॉल हो गया, वेरी गुड। चलो फिर एक मैंने लिख दिया मान लो, आ, ये लिख दिया मैंने एक, इसका क्या नाम हो गया भाई? हाँ, अल्डिहाइड ग्रुप है, है ना, और दो आपके पास कार्बन है, मतलब ये इथेनॉल हो जाएगा। एल्डिहाइड के लिए हम क्या यूज करते हैं? अल, तो ये हो जाएगा हमारा इथेनॉल। इथेनॉल मतलब कि एसिटल्डिहाइड, इसका कॉमन नेम क्या है? एसिटल्डिहाइड, ठीक। इस तरीके से आप जितने भी ये यौगिक देख पा रहे हो इन सारे कंपाउंड्स में, है ना, आपको अलग अलग फंक्शनल ग्रुप दिख रहे हैं। यहाँ पर देखो फंक्शनल ग्रुप क्या है? OH, यहाँ पर क्या है? C डबल बॉन्ड O, यहाँ पर क्या है? CHO, ठीक है। तो ये जो OH है इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है ये अल्कोहलिक ग्रुप है, ठीक है, पर ये फिनॉल में भी होता है, है ना। ये देखो, ये अगर मैं बनाऊं बेंजीन रिंग और इसके ऊपर मैंने OH लगा दिया तो यहाँ पर भी OH है और ये भी OH है, ये अल्कोहलिक OH है और ये कौन सा OH है? फिनोलिक OH है। बहरहाल इसको हम कहते हैं हाइड्रोक्साइल ग्रुप, हाइड्रोक्साइल ग्रुप, है ना, इसका नाम क्या है? हाइड्रोक्साइल ग्रुप। और अगर अल्कोहल के साथ है तो हम उसको अल्कोहलिक ग्रुप भी बोल सकते हैं, ठीक। ये कौन सा ग्रुप है भाई? ये कीटोन का ग्रुप हो गया, है ना, और ये किसका है? एल्डिहाइड का है। मतलब कि जब अल्कोहल में अगर OH नहीं होगा तो उसको क्या मैं अल्कोहल कहूंगा? क्या नहीं कहूंगा भाई। अल्कोहल अल्कोहल तभी है जब उसमें कौन सा ग्रुप है? OH। एल्डिहाइड एल्डिहाइड तभी होगा जब उसमें कौन सा ग्रुप होगा? CHO। मतलब कि ये जो एक छोटा सा ग्रुप है, है ना, जिसको हम क्या कहते हैं? फंक्शनल ग्रुप, उसी की वजह से अल्कोहल अल्कोहल की तरह कार्य करता है, मतलब अल्कोहल अल्कोहल की तरह फंक्शन देता है या उसकी केमिकल रिएक्शन परफॉर्म करता है, इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं? फंक्शनल ग्रुप, ठीक है। तो अब हमारा अमीनो एसिड जो है उसमें तो दो चीजें हैं, अमाइन भी है और कार्बोक्सिलिक ग्रुप भी है, मतलब इसमें कितने फंक्शनल ग्रुप है? दो फंक्शनल ग्रुप है, ठीक है। तो इसीलिए हाँ वो जिटर आयन की तरह भी वर्क करेगा, वो आगे बताऊंगा मैं अभी, है ना। तो देखो अमाइन ग्रुप और ये दोनों ग्रुप, तो हम लिख सकते हैं कि अमीनो एसिड क्या है? बाय फंक्शनल, ठीक है, बाय फंक्शनल मॉलिक्यूल है। अमीनो एसिड कौन सा मॉलिक्यूल है? बाय फंक्शनल, ठीक है। Amino acid is बायफंक्शनल मॉलिक्यूल। ये भी एक हिंदी में इसको बोलेंगे द्विक्रियात्मक समूह है इसमें, ठीक है, इसमें दो क्रियात्मक समूह उपस्थित है, ठीक है। अब मैं उसका स्ट्रक्चर बनाता हूं अमीनो एसिड का। ये हो गया अमीनो एसिड बायफंक्शनल मॉलिक्यूल है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, हमको याद रखना है। और फंक्शनल ग्रुप कौन कौन से हैं, सी ओ ओ एच और एन एच टू। अच्छा, इसके पहले मैं एक दो चीज़ और बता देता हूं कि अमीनो ग्रुप है ना, अमाइन ग्रुप का बेसिक जो नेचर होता है, है ना, नेचर का मतलब स्वभाव, उसकी प्रकृति कैसी होती है, क्षारीय होती है कि अम्लीय होती है, मतलब एसिडिक होता है कि बेसिक होता है। अमाइन ग्रुप, हाँ बोलो, बेस होता है कि एसिड होता है, बोलो बोलो, बेसिक होता है, ठीक है। और सी ओ ओ एच ग्रुप कैसा होता है? अच्छा, ये अमाइन ग्रुप बेसिक क्यों होता है ये बताओ। देखो अमाइन ग्रुप जो है हमारे पास, अमाइन क्या करता है, अमाइन में कौन सा इसका स्ट्रक्चर अगर मैं बनाऊं तो इस तरीके से बनता है। ये है नाइट्रोजन, है ना, और ये है इसके पास दो हाइड्रोजन, ठीक है। एक इसकी वैलेंसी जो है वो हमेशा खाली रहती है, आप उसको किस तरफ भी बना सकते हो, ठीक। उसके बाद में अब आप जरा देखो कि नाइट्रोजन जो है उसका एटॉमिक नंबर क्या होता है, पाँच, है ना, सॉरी सात होता है, है ना। नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर क्या होता है, सेवन। अगर मैं इसका आ, आ, लिखता हूँ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तो क्या लिख सकता हूँ, टू और फाइव लिख सकता हूँ, मतलब कि लास्ट वाले ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन है, पांच इलेक्ट्रॉन है, है ना। तो पांच इलेक्ट्रॉन में से दो तो हाइड्रोजन के साथ जुड़े हुए हैं और एक जो है वो फ्री है जो कि किसी अदर सब्सटेंस के साथ जुड़ेगा, है ना, कार्बन से जुड़ेगा, अमीनो एसिड जो ग्रुप है उसमें कार्बन से जुड़ेगा। इसके बाद भी उसके पास कितने बच रहे हैं इलेक्ट्रॉन, दो बच रहे हैं भाई, तीन तो हमने बता दिए बिजी है, पर दो कैसे हैं, फ्री है। तो वो जो दो इलेक्ट्रॉन होते हैं उन्हीं को हम क्या कहते हैं, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। क्या कहा जाता है इन्हें, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है, मतलब कि एकाकी युग्म। कौन सा युग्म है ये, एकाकी युग्म, इलेक्ट्रॉनों का एकाकी युग्म। अब इसकी वजह से क्या होता है कि अमाइन ग्रुप जो है इसकी स्ट्रक्चर में भी चेंज आता है, है ना, उतना डिटेल जाने की हमें जरूरत नहीं है, स्ट्रक्चर में भी चेंज आता है इसके रिपल्शन की वजह से, है ना। और साथ ही में अगर नाइट्रोजन के पास दो इलेक्ट्रॉन है तो वो इजीली किसी को इलेक्ट्रॉन क्या कर सकता है, डोनेट कर सकता है। उसके पास तो फ्री है ना ये, इनका कोई काम है क्या यहाँ पे, नहीं है। मतलब कि भाई देखो, जो भी सब्सटेंस या जो भी एलिमेंट इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है उसको हम क्या कहते हैं, बेस होता है। वो कैसा होता है, बेस, है ना। उसका नेचर कैसा होता है, क्षारीय स्वभाव का होता है। तो लिख लो एक लाइन कि इलेक्ट्रॉन जो डोनेट करता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन क्या करता है, डोनेट, मतलब कि जो डोनर होता है वो कैसा होता है नेचर में, बेसिक होता है, क्षारीय प्रकृति का होता है। इसका एग्जाम्पल आपको और भी बहुत सारे मिल जाएंगे, जैसे कि सोडियम, जितनी भी आपकी मेटल है एस ब्लॉक वाली, है ना, एस ब्लॉक मतलब पीरियोडिक टेबल में फर्स्ट और सेकंड जो ग्रुप है हमारा, सोडियम, अ, सोडियम वाला और मैग्नीशियम वाला जो ग्रुप है, वो सभी कैसे हैं, वो सभी बेसिक नेचर के हैं, कि वो सब क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉन को आसानी से किसी को भी दान कर सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर ये जो कॉन्सेप्ट आया है हमारा, ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्सेप्ट के बेसिस पर हम इसके एसिड और बेसिक नेचर को डिफाइन कर रहे हैं। तो जो इलेक्ट्रॉन देगा वो क्या होगा, बेस होगा, जैसे सोडियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, है ना, पोटेशियम, उसके बाद में लिथियम, ये सब के सब क्या हैं, ये सब के सब बेसिक नेचर के हैं, ठीक है। इस, इसलिए इनको हम कहते हैं बेसिक मेटल या क्षारीय धातु है, ठीक। चलो तो अब वापस आ जाओ इस, इसकी तरफ। तो हमने पहली बात बता दी कि जो अमाइन ग्रुप है वो स्वभाव से कैसा है, क्षारीय है, ठीक। एक चीज हो गई, क्षारीय है मतलब कि बेस है, ठीक है भाई। चलो अब दूसरा अगर मैं बताऊं कि दूसरा जो है कार्बोक्सिलिक ग्रुप, वो क्या है, एसिड है कि बेस है? एसिड है वो तो, है ना, वो तो सबसे पहला ही एसिड है, इसकी रिएक्टिविटी सबसे ज़्यादा होती है। तो एसिड अगर है तो एसिड क्यों है? देखो यहाँ पर जो है H पॉजिटिव ये डोनेट करता है भाई, जो भी substance H positive ion donate कर सकता है, है ना, मतलब कि वो इलेक्ट्रॉन अपने पास रख लेगा और हाइड्रोजन को ऐसे ही क्या कर देगा, वहां से भगा देगा खाली हाथ, है ना। जहां से अभी उसका भी मैं आपको स्ट्रक्चर बता देता हूं। जैसे देखो कार्बोक्सिलिक ग्रुप में क्या है, एक कार्बन है ना, ये रहा OH और ये रहा मेरे पास ऑक्सीजन। अब इसको समझो जरा ये कैसे होता है कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में जो बॉन्ड है, है ना, ऑक्सीजन क्या है, हमेशा बहुत ही इलेक्ट्रो नेगेटिव एलिमेंट है, है ना, मतलब ऑक्सीजन कैसा एलिमेंट होता है, इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होता है। और इलेक्ट्रोनेगेटिव समझते हो कि नहीं क्या होता है? नहीं, इलेक्ट्रोनेगेटिव का मतलब हिंदी में उसको कहते हैं विद्युत ऋणात्मक तत्व। हिंदी में क्या कहते हैं उसे, विद्युत ऋणात्मक तत्व। तो ऑक्सीजन जो होता है वो विद्युत ऋणात्मक होता है, मतलब उसका कि वो दूसरे दूसरे एलिमेंट के इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करता है। क्या करता है, दूसरे एलिमेंट के इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, अट्रैक्ट। इसके पास खुद के इलेक्ट्रॉन तो है, है ना, पर फिर भी ये क्या करेगा, हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ आकर्षित करने का प्रयास करेगा, मतलब अट्रैक्ट करने की कोशिश करेगा, ठीक। और इसी कोशिश में क्या होता है कि ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव और यहां पर तो दो ऑक्सीजन है, तो ये भी इलेक्ट्रॉन खींच रहा है और ये भी इलेक्ट्रॉन खींच रहा है। तो हाइड्रोजन क्या है, बेचारा छोटा सा एलिमेंट है, मतलब उसके पास जो एक इलेक्ट्रॉन है जो कि बॉन्ड में इंक्लूड है, ये जो बॉन्ड बना इन दोनों के बीच में, उसमें एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन का और दूसरा इलेक्ट्रॉन किसका है, ऑक्सीजन का है। तो अब ऑक्सीजन क्या करता है कि इन दोनों इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेता है इस तरीके से, और हाइड्रोजन जो है अपना इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन को देकर यहां से H पॉजिटिव बनाकर क्या हो जाता है, निकल जाता है, ठीक है। उसको निकलना पड़ता है, वो उसकी मजबूरी होती है, क्योंकि ऑक्सीजन जो है उससे मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव सब्सटेंस है, ठीक है। तो इस तरह से हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन किसके पास चला गया, ऑक्सीजन के पास। क्यों चला गया, उसके इलेक्ट्रोनेगेटिव नेचर की वजह से, है ना। इलेक्ट्रोनेगेटिव नेचर वाले कौन कौन से होते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूं एक बार, कि पूरी की पूरी हेलोजन फैमिली, मतलब ग्रुप नंबर 17, समूह 17 जो होता है, है ना, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, एस्टाटिन, ये सबका सब क्या है, ये इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ऋणात्मक तत्व है, ठीक। इन सब की प्रवृत्ति क्या होती है, इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ खींचना, अट्रैक्ट करना, ठीक। उसके बाद में oxygen family, oxygen, sulphur, selenium, polonium, tellurium, ठीक है, ये सबके सब क्या है, ये भी इलेक्ट्रोनेगेटिव है। और इसमें देखो बेसिकली हमको पढ़ना क्या है, हेलोजन, ऑक्सीजन, है ना, ऑक्सीजन के बाद नाइट्रोजन, नाइट्रोजन तो कभी कभी दोनों तरीके से बिहेव करता है, इसलिए हम ये दो चीज़ याद रखना आप तो जो हमारे काम की, हेलोजन फैमिली और ऑक्सीजन, है ना। सबसे ज़्यादा ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पीरियोडिक टेबल में सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट कौन सा होता है, फ्लोरीन होता है। कौन सा होता है, फ्लोरीन, है ना, <clears throat> ये होता है, ये सबसे मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। और उसके बाद दूसरा नंबर किसका आता है, ऑक्सीजन का। बात समझ में आ गई। तो अगर मान लो फ्लोरीन किसी के साथ बॉन्ड बना रहा है, है ना, तो वो क्या करेगा, वो उसके इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ 100% अट्रैक्ट करेगा। जैसे कि ये पानी रखा हुआ है, पानी का फॉर्मूला क्या होता है, H2O होता है कि नहीं होता है, इसमें भी क्या है, ऑक्सीजन है। और इसी वजह से हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को वो अपनी तरफ क्या करता है, अट्रैक्ट करता है। और इसीलिए हाइड्रोजन पर पार्शियली पॉजिटिव चार्ज आता है। कैसा चार्ज आता है, पार्शियली पॉजिटिव, मतलब आंशिक रूप से उसके ऊपर क्या आ जाता है, धनावेश। वो उसको यहाँ से निकाल नहीं पाता है क्योंकि हाइड्रोजन दो है और ऑक्सीजन कितना है, एक ही है, है ना। पर इसी वजह से हम कहते हैं कि वाटर क्या होता है, पोलर सॉल्वेंट होता है। कैसा सॉल्वेंट होता है, पोलर सॉल्वेंट, ठीक है, मतलब ध्रुवीय विलायक होता है। और इसीलिए उसको यूनिवर्सल सॉल्वेंट भी कहते हैं, सार्वत्रिक विलायक भी कहते हैं जल को, है ना। चलो अब हमारे इस पर वापस आ जाओ। तो भैया दो चीज हो गई कि एसिड जो है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप जो है वो कौन सा समूह है, एसिड, और ऊपर वाला जो है बेस है, ठीक। इसी वजह से ये कैसा हो गया, बाई फंक्शनल मॉलिक्यूल हो गया। बात समझ में आ गई, चलें आगे, है ना। चलो तो देखो अब इसका स्ट्रक्चर भी मैं आपको बता देता हूँ। एक बेसिक स्ट्रक्चर अमीनो एसिड का क्या होता है, बेसिक स्ट्रक्चर जो होता है कि इसमें एक तो होगा कार्बन, है ना, सेंट्रल एटम, दूसरा इसके साथ जुड़ा होगा कौन सा ग्रुप, ये वाला ग्रुप, है ना, एक ग्रुप इसके साथ जुड़ा होगा कौन सा, NH2, एक इसके साथ जुड़ा होगा हाइड्रोजन, और एक इसके साथ जुड़ा होगा R। ये होता है अमीनो एसिड का स्ट्रक्चर, ठीक है। कौन कौन से ग्रुप है भाई, देखो कार्बन की वैलेंसी कितनी होती है, चार, मतलब ज्यादा से ज्यादा कार्बन अपने साथ कितने तत्वों को जोड़ सकता है, चार, है ना। तो ये चार कंप्लीट हो गए, पांचवा नहीं जोड़ सकते अब हम, है ना। तो चार हो गए, एक कौन सा है कार्बोक्सिलिक ग्रुप, दूसरा कौन सा है अमाइन ग्रुप, तीसरा हाइड्रोजन है, और चौथा कौन सा है आर। मतलब क्या होता है बताओ जरा, आर मतलब क्या होता है, नहीं हेलोजन नहीं है, आर कहां से हेलोजन हो गया, आर का मतलब होता है अल्काइल ग्रुप, हाँ अल्काइल ग्रुप।
अल्काइल ग्रुप, ठीक है। अब ये जो अल्काइल ग्रुप है ये आर तो केवल उसका सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है, है ना, क्या है, सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है। और वहां पर अल्काइल ग्रुप कोई सा भी हो सकता है, जैसे कि सी एच थ्री हो सकता है, सी टू एच फाइव हो सकता है, है ना, या सी थ्री एच सेवन हो सकता है, इनमें से कोई भी हो सकता है। और लंबा बहुत पंद्रह बीस कार्बन भी हो सकते हैं या एक कार्बन भी हो सकता है। बात समझ में आ गई इतनी, ठीक है, क्लियर। चलो, तो ये हो गया स्ट्रक्चर और ये हो गया उसके दोनों ग्रुप की बात मैंने आपको बता दी। अब हम चलते हैं अमीनो एसिड के क्लासिफिकेशन के ऊपर। तो लगाओ जरा अगला, क्लासिफिकेशन ऑफ अमीनो एसिड। ये क्लासिफिकेशन ऑफ अमीनो एसिड किसके बेसिस पर बताऊंगा मैं, पहले इसके दो तीन क्लासिफिकेशन है। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा <clears throat> कि पोजीशन ऑफ, ठीक है, on the basis of position, किसकी पोजीशन, अमाइन ग्रुप, है ना, अमाइन ग्रुप की पोजीशन के हिसाब से, मतलब कि अमीनो समूह जो है उसकी जो स्थिति है, है ना, पोजीशन का मतलब स्थिति, उसकी स्थिति के आधार पर अमीनो एसिड को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, फोर पार्ट्स में। कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, फोर पार्ट। हम इस तरीके की चीज़ें पढ़ेंगे, बायोमोलिक्यूल ये अंदर जाके कर क्या रहा है, अंदर जाके तो सब बायोकेमिकल रिएक्शन ही होना है ना, तो केमिस्ट्री से हम बच नहीं पाएंगे, थोड़ा तो हमको पढ़ना पड़ेगा। हम ज़्यादा इसमें डिटेलिंग तो अभी हम कर ही नहीं रहे हैं, है ना, उनके फार्मूला आपको बता नहीं रहे हैं, स्ट्रक्चर किसी का कोई बता नहीं रहे हैं, केवल जो चीज़ें हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग ज़रूरी हैं, है ना, वो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, वो भी सरल तरीके से। बात समझ में आ गई? आपको उसका कारण जानने की ज़रूरत नहीं है भाई। जैसे मैंने कहा कि अमीनो एसिड बायोफंक्शनल मॉलिक्यूल है, है ना, मतलब कि उसमें दो क्रियात्मक समूह है। अब आपको ये जानने की ज़रूरत नहीं है कि उसमें ऐसा क्यों है, आपको ये लाइन याद रखनी है बस। जो समझ जाता है उसके लिए अच्छी बात है, और जिसको नहीं भी समझ में आता है, है ना, जो केमिस्ट्री को बिल्कुल बोझा मान के चलते हैं ना शुरू से कि भाई केमिस्ट्री तो मतलब नहीं हो पाएगा, है ना, तो हाँ, तो जिसको पसंद है, जो पढ़ सकता है उसके लिए अच्छी बात है, अदरवाइज हमको जो सेलेक्टेड चीज़ें हैं उनको ज़रूर याद रखना है, ठीक है। चलो अब आगे चलो, तो देखो पोजीशन के आधार पर मैंने कहा कि भाई ये रहा मेरा कार्बन, ये रहा कार्बोक्सिलिक ग्रुप, है ना, ये रहा अमाइन ग्रुप, और ये रहा पीछे अल्काइल। अल्काइल की जगह मान लो मैं एक और सी एच थ्री जोड़ देता हूं और ये हाइड्रोजन। बात समझ में आ गई, ठीक है। अब देखो जरा कि हम यहाँ पर अमाइन की पोजीशन किसके रिस्पेक्ट में बता रहा हूं मैं, कार्बोक्सिलिक ग्रुप के रिस्पेक्ट में। किसके रिस्पेक्ट में, कार्बोक्सिलिक ग्रुप के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो अब देखो कार्बोक्सिलिक ग्रुप एक फंक्शनल ग्रुप है, एक क्रियात्मक समूह है, उससे जुड़ा हुआ जो पहला कार्बन होता है उसको क्या कहा जाता है, अल्फा कार्बन। कौन सा कार्बन कहा जाता है, अल्फा कार्बन। मतलब कि कार्बोक्सिलिक एसिड से या किसी भी फंक्शनल ग्रुप से अटैच होने वाला जो पहला कार्बन एटम है उसको हम क्या कहेंगे, अल्फा कार्बन। बात समझ में आ गई, ठीक। उसके बाद वाला जो होगा वो कौन सा होगा भाई, बीटा कार्बन, है ना। उसके बाद वाला जो होगा वो कौन सा होगा, गामा।
और उसके बाद वाला कौन सा होगा, डेल्टा। ठीक है, चार तक ही पढ़ना, वो तो बहुत सारे होते हैं, है ना, जितने चाहे उतने हो सकते हैं। तो अल्फा, बीटा, गामा और डेल्टा। तो अब अमाइन ग्रुप अगर अल्फा कार्बन पे जुड़ा हुआ है, है ना, समझ में आ रही बात, अमाइन ग्रुप कहाँ जुड़ा है, पहले ही कार्बन पे जुड़ा है, क्योंकि ये ये रहा हमारा एसिड ग्रुप और ये रहा कार्बन, इसी से जुड़ा हुआ है, तो इसलिए इस अमीनो एसिड को हम क्या कहेंगे, अल्फा अमीनो एसिड। बात समझ में आई? ठीक है, इसको क्या कहेंगे, alpha amino acid. Second carbon कौन सा, ये वाला, है ना। अब अगर मैं कहूंगा बीटा अमीनो एसिड, ये बना लिया सबने, है ना। अब मैं इसको मिटा के क्या कर दूं, बीटा। तो बीटा के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, बीटा के लिए मुझे एक और कार्बन मैंने यहां पर जोड़ दिया मान लो, तो अब ये सी एच थ्री था, ये कैसा हो जाएगा, सी एच टू, क्योंकि कार्बन में मैक्सिमम कितने होते हैं, चार, तो दो हाइड्रोजन, एक इधर एक इधर, है ना, तो ये हो गया बीटा कार्बन। अब अगर अमाइन को उठा के मैं यहां पर जोड़ दूं तो ये क्या हो जाएगा, बीटा अमीनो एसिड। बात समझ में आ गई? ठीक, इसी तरीके से अगर मैं इस वाले पर जोड़ दूं, है ना, ये सी एच हो जाएगा, ये सी एच टू हो जाएगा। ये बैलेंसिंग का हमको ध्यान रखना है, हर कार्बन के साथ चार ही जोड़ना है बस, चाहे वो चार हाइड्रोजन हो सकते हैं या डिफरेंट कुछ भी हो सकता है। ठीक, इसके बाद मैं क्या करूंगा, गामा। तो गामा के लिए क्या करूंगा, अमाइन ग्रुप को अगले कार्बन पर ऐड कर दिया मैंने, ये देखो ऐड कर दिया। तो अब देखो इसको मैं पूरी अच्छे से लिखता हूं तो ये हो जाएगा मेरा सी एच टू, ठीक है, और ये भी क्या हो जाएगा सी एच टू, दो और दो चार, दो और दो चार, ठीक है। और ये अमाइन ग्रुप मेरा यहाँ पर आ गया, तो एक दो तीन और एक ये पीछे चला जाएगा, ये हो गया चार, ठीक। इसी तरीके से ये क्या बन गया अब आपका गामा अमीनो एसिड। तो ये alpha carbon, beta carbon, gamma carbon, इसके बाद वाला आप नेक्स्ट बना ही सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया अमीनो एसिड का क्लासिफिकेशन किसके बेसिस पर हो गया, अमाइन ग्रुप का जो है पोजीशन के बेसिस पर, ठीक। अब हम इसके नेचर के बेसिस पर बोलेंगे थी कि इसको जैसे मैंने सी एच थ्री लिखा है ना, इसको इस तरीके से लिखा जाता था सी एच थ्री, ठीक है, मतलब कार्ब बॉन्ड किसके साथ है, कार्बन के साथ, तो उसको आगे लिखा जाता था। पर अब उन्होंने अलाउ कर दिया है कि आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, क्योंकि उसमें और ज़्यादा कंफ्यूजन होता था, है ना। बात समझ में आ गई? तो ये टाइप आपको समझ में आ गए। चलो अब अगला <clears throat> इसको मैं मिटा रहा हूं। अगला जो हमारा क्लासिफिकेशन है वो किसके बेसिस पर है, वो है नेचर के बेसिस पर, ठीक है। तो हम लिखते हैं on the basis of nature, मतलब कि स्वभाव या प्रकृति के आधार पर वर्गीकरण, ठीक। इसके आधार पर अमीनो एसिड फिर से तीन प्रकार का है। पहला है acidic amino acid, acidic amino अम्ल, मतलब कि अम्लीय अमीनो अम्ल, अम्लीय अमीनो अम्ल, ठीक। दूसरा है मेरे पास बेसिक, दूसरा क्या होगा, बेसिक अमीनो एसिड, मतलब कि क्षारीय अमीनो अम्ल, क्षारीय अमीनो अम्ल। और तीसरा जो है वो क्या हो जाएगा, न्यूट्रल, मतलब कि उदासीन, उदासीन अमीनो अम्ल या न्यूट्रल अमीनो एसिड। देखो अब इनका अलग अलग मतलब मैं फटाफट बता देता हूँ। कोई देखो कोई कठिन चीज़ नहीं है, बहुत ही सरल सरल चीज़ें हैं, अच्छे से अगर आप ध्यान देके पढ़ते हो तो। यहाँ क्या लिखा है मैंने, एसिडिक। एसिडिक का मतलब क्या है कि यहाँ पर हमने कहा था कि अमीनो एसिड में दो ग्रुप है, एक अमाइन ग्रुप है और एक कौन सा है, एसिड है। तो अगर एसिडिक ग्रुप का नंबर ज़्यादा हो जाता है, है ना, एसिडिक ग्रुप ज़्यादा हो जाते हैं, मान लो इस वाले अमीनो एसिड में जो अमाइन ग्रुप का नंबर है, मतलब नंबर ऑफ अमाइन ग्रुप, है ना, इसकी संख्या कैसी है, कम है, किससे, number of number of carboxylic group. बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही कि एसिडिक नेचर के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, ये वाला ग्रुप। अगर ये ज़्यादा होगा तो अमीनो एसिड का ओवरऑल नेचर कैसा हो जाएगा, एसिडिक। बात समझ में आ गई। अमीनो अम्ल का जो अम्लीय स्वभाव है वो किसके कारण होगा, वो होगा इसके कारण। और अगर इसकी संख्या ज़्यादा है मतलब कि वो कैसा हो जाएगा, अम्लीय हो जाएगा। और अगर इसकी संख्या कम होगी तो क्या हो जाएगा, क्षारीय हो जाएगा। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? ठीक, चल तो इसको भी लिख लो जल्दी से। <clears throat> इसका एग्जाम्पल भी है, एक एग्जाम्पल बता देता हूं मैं आपको, एस्पार्टिक एसिड या एस्पार्टिक अमीनो अम्ल लिख लो आप, एस्पार्टिक अमीनो अम्ल। ये कौन सा अमीनो अम्ल होता है, एसिडिक अमीनो अम्ल। ये एग्जाम्पल्स हमको कम से कम एक एक याद रखना है। एग्जाम्पल तो बहुत सारे हैं पर एक भी याद हो जाता है तो अच्छी बात है। देखो इसको अगर आप समझना चाहो तो मैं आपको एक इसमें एग्जाम्पल में समझा देता हूं, है ना। जैसे कि अभी हमने एक ग्रुप बनाया था ना, यहाँ पर एक सी ओ एच था, यहाँ पर एक क्या था, एन एच टू था, यहाँ पर क्या था, यहाँ पर सी एच थ्री था और यहाँ पर एच था। ये हमारा नॉर्मल कंपाउंड है। अब हमने क्या किया है, अब हमने कुछ नहीं किया है कि ये जो आपका एक ग्रुप है, है ना, ये इसका एक नंबर हमने और इंक्लूड कर दिया और बढ़ा दिया। मतलब कि अगर मान लो मैं अमाइन को यहाँ जोड़ देता हूँ और यहाँ पर एक और कौन सा ग्रुप जोड़ देता हूँ, आपका कार्बोक्सिलिक ग्रुप, कहीं पर भी ऐड कर सकते हो, तो उसके आने की वजह से वो क्या हो जाएगा, एसिडिक नेचर का बन जाएगा। बात समझ में आ गई। चलो अगला देखो, अगला कौन सा है हमारे पास, बेसिक। बेसिक में क्या होगा बताओ जरा आप, किसका नंबर बढ़ जाएगा? हाँ भाई, बेसिक नेचर के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, अमाइन। तो इसलिए अगर अमाइन की संख्या ज़्यादा होगी तो वो उसका नेचर कैसा हो जाएगा, बेसिक हो जाएगा, क्षारीय हो जाएगा। बात समझ में आ रही भाई सभी को, है ना? नहीं आ रही हो तो पूछ लेना, है ना, <clears throat> हेजिटेशन के शर्माने की ज़रूरत नहीं है, पूछ सकते हो आप, क्योंकि सभी स्ट्रीम के बच्चे यहाँ पर आकर बैठे हुए हैं, है ना। हो सकता है जो इसका साइंस से बैकग्राउंड है उसको सब समझ में आ जाएगा एक ही बार में, और जो ये सब पहली बार पढ़ रहा है उसको थोड़ा सा मुश्किल पड़ेगी, है ना। तो आप पूछ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। Basic amino acid, basic amino acid में क्या होगा कि नंबर ऑफ अमाइन ग्रुप जो है वो कैसा है, ज़्यादा है, किससे, number of carboxylic group. Carboxylic समूह की संख्या कम होगी किससे, अमीनो समूह से, उसको हम क्या कहेंगे, बेसिक अमीनो एसिड। बात समझ में आ गई। इसका एग्जाम्पल लिख लो, लाइसिन, इसका एग्जाम्पल क्या है? लाइसिन। पर है तो वो कौन सा हो जाएगा? न्यूट्रल अमीनो एसिड, उदासीन अमीनो अम्ल। ठीक, इसका एग्जाम्पल है एलेनिन। एलेनिन जो है इसका एग्जाम्पल है। ठीक है भाई। इसके अलावा एक और क्लासिफिकेशन है अमीनो एसिड का, वो होता है बेसिस ऑफ नीड, आवश्यकता के अनुसार वर्गीकरण, है ना। आवश्यकता के अनुसार वर्गीकरण में क्या लिखोगे कि दो तरीके के होते हैं। आवश्यकता के अनुसार वर्गीकरण में दो होते हैं, है ना, on the basis of need, है ना, आवश्यकता के हिसाब से, आवश्यकता के अनुसार दो प्रकार के हैं। पहला है आपका इसेंशियल, ठीक है, पहला कौन सा है? इसेंशियल, और दूसरा कौन सा है? नॉन इसेंशियल। ठीक है भाई, इसेंशियल और नॉन इसेंशियल, मतलब हिंदी में इसको कहा जाता है आवश्यक, आवश्यक, और दूसरे को क्या कहा जाता है? अनावश्यक। ठीक है, मतलब कि ये इसेंशियल है और ये कैसे है? नॉन इसेंशियल। इनकी आवश्यकता शरीर को होती है और इनकी आवश्यकता नहीं होती। अब इसका मतलब क्या ये है कि आवश्यकता है ही नहीं तो इसको लो ही मत, ऐसा है क्या? नहीं है। ये केवल उसको समझाने के लिए है कि इसका मतलब क्या है, वो मैं समझाता हूँ। देखो, इसेंशियल का मतलब आवश्यक, आवश्यक का मतलब ये होता है यहाँ पर कि ऐसे अमीनो एसिड जो हमारी बॉडी नहीं बना रही है, क्या कर रही है? बॉडी नहीं बना पा रही है, वो हमको कहाँ से लेने पड़ रहे हैं? हमारे फूड सप्लीमेंट से, जो हम खाना खाते हैं उस, हाँ, जो भी फूड आप खाते हो उस फूड से ये अमीनो एसिड बाहर से आते हैं, इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं? आवश्यक। भाई कोई चीज़ जब इंपोर्ट की जाती है तो उसकी वैल्यू बढ़ती है कि नहीं बढ़ती है? हम बोलते हैं ना इंपोर्टेड है, हमारे पास घड़ी है बोले इंपोर्टेड है, है ना, बोलते हैं ऐसा, तो मतलब कि ये भी सब कैसे हैं? इंपोर्टेड। इंपोर्टेड का मतलब बाहर से आने वाली चीज़ें, इसीलिए वो कैसी हैं? आवश्यक। ठीक, ऐसा नहीं है कि नॉन इसेंशियल जो है वो शरीर के लिए ज़रूरी नहीं है, शरीर में उनकी भी आवश्यकता है, परंतु वो अनावश्यक इसलिए है क्योंकि शरीर उनको खुद ही बना रहा है, हमारे घर में ही बन रहा है वो, इसीलिए क्या है कि उस उनकी इतनी वैल्यू नहीं है, क्योंकि जब भी उनकी ज़रूरत होगी शरीर उनको खुद निर्माण कर लेगा। ठीक है, तो इन इसमें एक एक लाइन दोनों में लिख लो। इसेंशियल मतलब कि not synthesize by body, not synthesize by body, शरीर के द्वारा इनका निर्माण नहीं हो सकता है। और इसमें क्या लिख सकते हो? सिंथेसाइज बाय बॉडी, इसका निर्माण शरीर के द्वारा हो सकता है। ठीक, इनकी जो संख्या है वो कितनी है? 10, और इसकी भी संख्या कितनी है? 10। 10 अमीनो अम्ल ऐसे हैं जो हमारे शरीर बना सकता है और 10 अमीनो अम्ल ऐसे हैं जो हमारा शरीर नहीं बना सकता है। ठीक है, तो ये हो गया उसके बेसिस पर। चलो अब देखो अगला, इस पर कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, है ना, वो है आपका ज्विटर आयन। क्या कहते हैं इसको? ज्विटर आयन।
ज्विटर आयन, ठीक है, ये क्या होता है इसको समझो। ज्विटर आयन मतलब पहली चीज इसमें लिख लो कि ये क्या होता है, इंटरनल सॉल्ट होता है। इंटरनल सॉल्ट मतलब कि ये आंतरिक है ना, मतलब कंपाउंड के अंदर ही बनता है, आंतरिक, आंतरिक जो है ये लवण होता है। सॉल्ट का मतलब लवण। अब देखो लवण मतलब सॉल्ट कब बनता है, जब एसिड और बेस दोनों मिलते हैं। भाई जैसे हमको अगर, हाँ, जब हमको एसिडिटी हो गई मान लो, तो हम क्या खाते हैं, पीते हैं इनो। इनो क्या है, बेस है, तो वो जैसे ही अंदर जाता है एसिड के साथ रिएक्शन करता है, और रिएक्शन करने के साथ ही वो क्या करता है, उसको न्यूट्रल कर देता है। उसको क्या कर देता है, हाँ, न्यूट्रलाइजेशन हो जाता है, उदासीन हो जाता है। बात समझ में आई कि नहीं आई? तो आप देखो जरा, अमीनो एसिड में तो दोनों ग्रुप है, है ना, अमाइन एसिड भी है और क्या है, बेस भी है, दोनों चीजें हैं। तो मतलब कि ये तो अपने आप में ही क्या हो गया, एक न्यूट्रल मॉलिक्यूल हो गया, होगा कि नहीं हो गया? तो इस, इसीलिए ये क्या करता है कि इसके अंदर ही, जैसे ये हमने देखा था ना अभी कि ये एक ग्रुप है ना, ये मेरे पास है आपका आ, आ, कार्बन दूसरे वाला अल, अल्काइल लिख देता हूं मैं, ये हाइड्रोजन, और यहाँ पर क्या था, अमाइन। अब इसमें क्या होता है कि देखो ये है एसिडिक और ये कौन सा है, बेसिक। तो इसके अंदर ये एसिडिक और बेसिक दोनों एक दूसरे को क्या कर लेते हैं, न्यूट्रलाइज कर लेते हैं, है ना। और न्यूट्रलाइज कैसे होता है कि इसका जो एक हाइड्रोजन है वो किसके पास चला जाता है, NH2 के पास, है ना। NH2 के पास जब वो जाता है तो स्ट्रक्चर किस तरीके का बन जाएगा, आप देखो जरा कि ये बन जाएगा COO negative, COO और पॉजिटिव कहाँ चला गया आपके पास, देखो ये हो गया NH2, है ना। ये आपका NH2 जो है वो इसके पास आ गया, तो ये हो जाएगा NH3, है ना। और NH3 कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव। बात समझ में आई। और ये हो गया H। ये जो होता है इसको क्या कहते हैं, ज्विटर आयन। क्या कहते हैं इसको, ज्विटर आयन। तो इसका स्ट्रक्चर अच्छे से बना लो, ये पूछा जाता है। ज्विटर आयन का मतलब कि जिसमें नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों चार्ज है, है ना। ज्विटर आयन का मतलब क्या हुआ, जिसमें धनायन और ऋणायन दोनों चार्ज अगर आपको दिखे कहीं पर भी, तो उसको हम क्या कह सकते हैं, ज्विटर आयन कह सकते हैं, ठीक। और ये क्यों हो रहा है, क्योंकि एक एसिडिक है और दूसरा बेसिक है, और इसी वजह से भाई COOH जो ग्रुप है ये तो बोल ही रहा है हाइड्रोजन को कि तुम जाओ यहां से, हमें तुमकी जरूरत नहीं है। तो ये जाकर कहां चला जाता है, अमाइन के पास चला जाता है, ठीक है। चलो, तो ये हो गया आपका ज्विटर आयन। अगली जो चीज इसमें और एक और इंपॉर्टेंट है वो है पेप्टाइड बॉन्ड। हमने सब कहानी तो बता दी कि अमीनो एसिड ऐसा ऐसा होता है, अब ये प्रोटीन बनाता है ये भी हमें पता है, पर ये कैसे बनाता है प्रोटीन? तो जब अमीनो एसिड आपस में जुड़ते हैं तो क्या बनेगा, प्रोटीन बनेगा। और वो जिस बॉन्ड से जुड़ते हैं उस बॉन्ड को क्या कहते हैं, पेप्टाइड बॉन्ड। क्या कहते हैं, पेप्टाइड बॉन्ड। अभी मैं बताता हूं आगे। ये इतना हो गया, चलो तो इसको मैं मिटा देता हूं। अगला हमको देख पेप्टाइड बॉन्ड, ठीक है, पेप्टाइड एंड पेप्टाइड बॉन्ड, ये दोनों ही चीज बता देता हूं मैं।
ठीक है भाई, इसको इंग्लिश में हिंदी में दोनों में पेप्टाइड ही बोलते हैं, है ना, पेप्टाइड बंध और पेप्टाइड, पेप्टाइड बंध। ठीक है भाई, अब देखो इसमें क्या होता है पेप्टाइड बंध। एक मैंने लिखा, मान लो ये मेरे पास है, ये लिख दिया मैंने एक अमीनो एसिड, ये लिख दिया मैंने एक अमीनो एसिड। ठीक, जब हम कह रहे हैं ना कि दो अमीनो एसिड मिलेंगे तो क्या बनेगा, मतलब दो से ज़्यादा बहुत सारे अमीनो एसिड मिलेंगे तो क्या बनेगा, प्रोटीन बनेगा। तो मतलब कि दो सबको क्या करना है, जोड़ना है। भाई जैसे हम देखते हैं ना कि कभी-कभी आ, वो आ, लोग प्रोटेस्ट करते हैं, एक दूसरे का हाथ पकड़ के खड़े हो जाते हैं लंबी चेन बना के, तो वैसे ही अमीनो एसिड भी क्या कर रहे हैं, एक दूसरे का हाथ पकड़ के खड़े हुए हैं, और जहाँ पर वो एक दूसरे से अटैच है उस बॉन्ड को हम क्या कह रहे हैं, पेप्टाइड बॉन्ड। और वो कैसे बनता है वो देखो जरा, ये रहा मेरे पास पहला अमीनो एसिड, है ना, ये रहा मेरे पास दूसरा अमीनो एसिड, ये देखो मैं लिख देता हूँ इसको, ये हो गया अमाइन ग्रुप, ये हो गया कार्बन, ये हो गया सी ओ ओ एच, ये हो गया आर और ये हो गया एच। ठीक है, चलो दोनों आ, दोनों को हम एक ही जगह लिख लेते हैं, इसको भी हम आर नीचे लिख देते हैं और इसका एन एच टू इधर लिख देते हैं, तो ये बैलेंस दिखेगा। ठीक, अब देखो क्या होता है कि प्रो, प्रोटीन जो है वो अमीनो एसिड का पॉलीमर है, और पॉलीमर में भी कौन सा पॉलीमर है, कंडेंसेशन पॉलीमर। उसको लिख लो कि प्रोटीन अमीनो एसिड का पॉलीमर तो है, पर कौन सा पॉलीमर है, कंडेंसेशन, मतलब संघनन है, संघनन बहुलक है। कौन सा बहुलक है, संघनन बहुलक, है ना, कंडेंसेशन पॉलीमर, कंडेंसेशन पॉलीमर। अब देखो ये क्या होता है, कंडेंसेशन पॉलीमर का मतलब क्या है, कंडेंस होना मतलब भी जुड़ना, है ना, और हम कह रहे हैं कि एडिशन मतलब भी क्या है, जुड़ना। एडिशन मतलब भी जुड़ना और कंडेंसेशन मतलब भी जुड़ना, मतलब कि योगा, योग मतलब भी जुड़ना और संघनन मतलब भी क्या होता है, जुड़ना। पर दोनों के जुड़ने में अंतर क्या होता है कि जब कंडेंसेशन के थ्रू, है ना, कंडेंसेशन के थ्रू जब दो मॉलिक्यूल आपस में जुड़ते हैं तो उनमें से कोई एक तीसरी चीज वहां से क्या होती है, बाहर निकलती है। जैसे चाहे वो वाटर का एक मॉलिक्यूल निकले, भाई आपका बहुत डिस्टर्बेंस हो रहा है, कौन है ये, ठीक है, चलो तो कंडेंसेशन का मतलब मैंने क्या बताया कि कंडेंसेशन जब भी होता है तो या तो वाटर मॉलिक्यूल या उसी के जैसा कोई भी एक मॉलिक्यूल वहां से क्या होता है, बाहर निकलता है, दैट इज कॉल्ड कंडेंसेशन, उसको संघनन कहा जाता है। और एडिशन का मतलब, एडिशन में कुछ भी बाहर नहीं निकलेगा, सिर्फ क्या होगा, ऐड होगा। बात समझ में आ गई? ठीक है, चलो जैसे कि इसको आप ऐसे समझ सकते हो कि जब आप धागा जोड़ते हो ना, आपस में टूट गया तो हमें उसमें गांठ लगानी पड़ती है, तो वो एक वहाँ पर एक माइनस का पॉइंट हो जाता है, वो फिर एक जैसा नहीं रहता है। तो वैसे ही यहाँ से भी क्या हो रहा है, एक वाटर मॉलिक्यूल निकल रहा है, मतलब ये कुछ ना कुछ लॉस कर रहा है, ठीक। और एडिशन का मतलब बिल्कुल एक जैसा धागा है, शुरू से लेकर आखिरी तक उसमें कोई भी गांठ नहीं है और कोई भी मॉलिक्यूल वहां से निकला नहीं है। अब बताओ इसमें से निकलता क्या है, जब ये दो आपस में जुड़ेंगे तो क्या निकलेगा, H two O निकलेगा। क्या निकलेगा? H two O. देखो इस H two को मैं इस तरीके से लिख रहा हूं, एक H और दूसरा H, ठीक है, अलग अलग लिख दिया। अब यहां से जो OH ग्रुप है और यहां का जो H है, ये क्या हो जाएंगे, यहां से बाहर निकल जाएंगे और क्या बनेगा, यहां पे मैं लिख देता हूं माइनस एच टू ओ, मतलब एच टू ओ क्या हो गया, जा चुका है, जल का एक अणु यहां से निकल चुका है, ठीक। एच टू ओ का मतलब क्या होता है, वाटर, ये दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन, और बाकी का जो पूरा मॉलिक्यूल है ये क्या हो गया, आपस में जुड़ गया, ठीक। तो जुड़ गया तो उसको हम बना लेते हैं। देखो क्या क्या रहा बचा यहाँ पर, एन एच टू, फिर carbon, hydrogen, alkyl group, C O, उधर से एन एच है ना, फिर सी एच आर और सी ओ ओ एच, ठीक है भाई, क्लियर, यही बनेगा। आप जमा के देख लो भले ही, ये सी ओ और ये रहा एन एच, ठीक, बाकी तो सेम ही है सब। अब ये जो बॉन्ड बना है ना इन दोनों के बीच में, इसी को हम क्या कहेंगे, पेप्टाइड बॉन्ड। कौन सा बॉन्ड कहेंगे, पेप्टाइड बॉन्ड या पेप्टाइड बंध, ठीक। और इस पूरे मॉलिक्यूल को, इस पूरे मॉलिक्यूल को कहा जा, क्या कहा जाता है, पेप्टाइड, ठीक है। पूरे मॉलिक्यूल को क्या कहेंगे, पेप्टाइड, और इस बॉन्ड को क्या कहेंगे, पेप्टाइड बॉन्ड। क्लियर है भाई इतनी बात? अमीनो एसिड के बारे में ये बेसिक जानकारी, ये तो आपको ध्यान रखनी ही है, ठीक है।